Book two of Mahabharata Sabha Parva start होती है with the description of Indraprastha नगरी। ये नगरी जो कि पांचों पांडवों युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल एंड सहदेव, इन पांचों ने मिलके इस नगरी को अपनी मेहनत और मायावी शक्तियों से बनाया होता है, जो कि दिखने में बहुत ही अट्रैक्टिव लगती हैं, बट यहाँ पे जो जैसा दिखता है वैसा होता नहीं है। पांडवाज अपनी इस सुंदर नगरी को दिखाने के लिए आसपास के सभी किंग को इनवाइट करते हैं, साथ ही अपने भाई कौरवास, दुर्योधना और दुशासन को भी इनवाइट करते हैं, लेकिन उनको इस नगरी की मायावी शक्तियों के बारे में नहीं पता होता। तभी दुर्योधना एक दरवाजे से अंदर जाने की कोशिश करता है, लेकिन वो दरवाज़ा नहीं पेंटिंग होती है, जिसकी वजह से वो टक्कर खा के नीचे गिर जाता है। इसके बाद दुर्योधना आगे बढ़ता है और आगे वो ऐसी जगह पहुंच जाता है जिसको देख के उसे लगता है शायद ये पानी है, पर ये पानी नहीं हो सकता क्योंकि ये नगरी मायावी नगरी है। तो वो इस पानी को मार्बल समझ के इसके अंदर पैर रख लेता है, तभी वो पानी के अंदर गिर जाता है, जिसको देख के सारे हंसने लग जाते हैं और द्रौपदी भी इसको देख के हंसने लग जाती है। जिसके बाद दुर्योधना को बहुत गुस्सा आ जाता है और दुर्योधना और उसके मामा शकुनी प्लान बनाते हैं पांडवों से उनकी इस सुंदर नगरी को छीनने के साथ साथ द्रौपदी की इंसल्ट करने का, जिसके लिए शकुनी मामा प्लान बनाते हैं डाइस गेम खेलने का, क्योंकि यहाँ पे डाइस शकुनी मामा की सिपाही होती है, इसलिए उन्हें पता होता है इस गेम में वही जीतने वाले हैं। तो अगले ही दिन gameofdice स्टार्ट होती है, जिसके अंदर एक साइड होते हैं कौरवास, जिनकी तरफ से शकुनी मामा गेम प्ले करते हैं, एंड अनदर साइड होते हैं पांडवास, जिनकी तरफ से युधिष्ठिरा, जो कि पांचों पांडवों के बड़े भाई और इंद्रप्रस्थ के किंग थे। क्योंकि डाइस शकुनी मामा की सिपाही होती है, इसलिए युधिष्ठिरा यानी पांडवास धीरे धीरे करके सब कुछ हार जाते हैं। सबसे पहले वो अपने सिपाहियों को, उसके बाद अपने हाथियों, उसके बाद अपनी ज्वेलरीज, देन अपने किंगडम इंद्रप्रस्थ को भी गेम के अंदर हार जाते हैं। इसके बाद वो अपने भाइयों नकुल, सहदेव, अर्जुना, भीमा, इन चारों को हार जाते हैं। एंड then at last वो अपने आप को यानी युधिष्ठिर अपने आप को दाव पे लगाते हैं एंड वो अपने आप को भी गेम के अंदर हार जाते हैं। जिसके साथ ही युधिष्ठिर कहते हैं कि अब उनके पास दाव पे लगाने के लिए कुछ नहीं बचा। तभी कर्णा उन्हें याद दिलाते हैं कि अभी तुम्हारे पास द्रौपदी बची है। जिसके बाद दुर्योधना और शकुनी कहते हैं कि द्रौपदी को दाव पे लगाओ और अपनी खोई हुई नगरी, अपने खोए हुए जेवर, अपने खोए हुए सिपाहियों को और साथ ही अपने भाइयों को जीत लो, क्या पता इस बार तुम्हारा अच्छा लक हो। तभी युधिष्ठिर द्रौपदी को भी दाव पे लगा देते हैं एंड साथ ही पांचों पांडवों की बीवी द्रौपदी को भी इस गेम के अंदर हार जाते हैं। द्रौपदी के दाव पे हारे जाने के बाद शकुनी मामा और दुर्योधना बहुत ही खुश हो जाते हैं एंड द्रौपदी को इस भरी सभा में बुलाने का ऐलान करते हैं। लेकिन द्रौपदी बार बार बुलाने के बाद भी भरी सभा में आने से मना कर देती है एंड साथ ही पूछती हैं कि जाओ पहले युधिष्ठिर से पूछ के आओ कि वो इस गेम के अंदर पहले खुद को हारे या पहले मुझको हारे। जिसके बाद दुर्योधना को गुस्सा आ जाता है और वो अपने छोटे भाई दुशासन को बोलता है द्रौपदी को भरी सभा में खींचते हुए बालों से पकड़ के लेके आने के लिए। तभी दुशासन पूरी भरी सभा के सामने द्रौपदी को बालों से खींचते हुए लेके आता है। ये देख के पांचों भाइयों पांडवों को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो अब कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि अब वो दुर्योधना के स्लेव बन चुके हैं। जिसके बाद ही दुर्योधना अपने भाई दुशासन से द्रौपदी का वस्त्र हरण करने के लिए बोलता है। द्रौपदी के बार बार मना करने के बावजूद भी कोई भी उसकी मदद नहीं करता है एंड एट लास्ट में वो भगवान श्री कृष्ण को याद करती हैं। श्री कृष्ण श्री कृष्ण करती रहती हैं। वहीं दूसरी तरफ दुशासन उसकी साड़ी निकालता रहता है, लेकिन श्री कृष्ण की मायावी शक्ति की वजह से द्रौपदी की साड़ी नहीं ख़त्म हो पाती और दुशासन द्रौपदी की साड़ी खींचते खींचते बेहोश हो जाता है। इतना सब हो जाने के बाद किंग ऑफ हस्तिनापुर धृतराष्ट्र बोलते हैं इस गेम को ख़त्म करने के लिए एंड साथ ही बोलते हैं कि पांडवों ने जो कुछ भी खोया है वो सब कुछ उनको वापस दे दिया जाए।